Hi everyone, welcome back to code step by step. मैं हूं anil Sidhu और Node JS के इस पार्ट में हम लोग बात करने वाले हैं Events और Event Emitter के बारे में। आ, ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इंपॉर्टेंट क्यों है? Node JS के अंदर ऑलमोस्ट हर एक चीज इवेंट बेस्ड होती है। तो अब आपके पास एक Question होगा कि आप इतना लेट क्यों पढ़ा रहे हो जब 45 वीडियोस हो चुकी हैं, तो पहले क्यों नहीं पढ़ाया? देखो, Node JS को सीखने के लिए आपको इवेंट और Event Emitter के फंडामेंटल जानना जरूरी नहीं है। अगर मैं आपको पहले पढ़ाता, कुछ लोगों को समझ में आ भी जाता, कुछ लोग इसमें कंफ्यूज होते कि यार ये क्या बता दिया, इसका एक्चुअल मुझे कुछ यूज दिख नहीं रहा, आप लोगों को ऐसा लगता। इसीलिए मैं आपको इस स्टेज पे पढ़ा रहा हूं जहां पे आपको Node JS आ चुकी है, आप इसको ईजिली समझ पाओगे कि इवेंट क्या होता है, Event Emitter क्या होता है, ठीक है। इसलिए मैंने आपको पहले नहीं पढ़ाया, बट ध्यान से पढ़ना, टॉपिक इंपॉर्टेंट है और इंटरव्यूज के अंदर इससे रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो पहला Question होगा Events क्या होते हैं, Event Emitter क्या होता है। बाद में इवेंट बनाएंगे, उनको कॉल करेंगे। एक कंप्लीट एग्जांपल मैं आपको बताऊंगा कि एक प्रोजेक्ट के अंदर भी आप लोग Event Emitter और Events को किस तरीके से यूज कर सकते हो, और लास्ट में कुछ इंटरव्यू Question भी डिस्कस करेंगे। सो, पहला Question आता है Events क्या होते हैं। देखो, Events ऐसा नहीं है कि Node JS के अंदर होते हैं, अप्रोक्सीमेट हर एक प्रोग्रामिंग Language के अंदर Events होते हैं। सबसे ज्यादा यूज कहाँ होते हैं? जावास्क्रिप्ट एचटीएमएल के अंदर। आपने देखा होगा जब हम एक बटन के ऊपर क्लिक करते हैं तो ऑन क्लिक लगाते हैं हम और हमारा एक फंक्शन कॉल होता है, उसको हम लोग बोलते हैं हमने एक इवेंट बना दिया, ठीक है। इवेंट का एक सिंपल भाषा में अगर मैं आपको मतलब बताऊं तो सिग्नल होता है, एक सिग्नल सेंड करना। जब एक एचटीएमएल के बटन के ऊपर एक क्लिक करते हैं तो एक सिग्नल सेंड करता है कि एक पर्टिकुलर फंक्शन या फिर एक पर्टिकुलर कोड एग्जीक्यूट कर दो, ठीक है। अब Event Emitter क्या होता है? जो चीज वो, अ, इवेंट को जनरेट करती है वो बेसिकली Event Emitter होता है। एमिट का सिंपली मतलब होता है कुछ जनरेट करना, कुछ, कुछ प्रोड्यूस करना। तो यहाँ पे एचटीएमएल वाले केस के अंदर और जावास्क्रिप्ट वाले केस के अंदर एमिटर क्या होता है? एक बटन होता है ना, वो एक एमिटर होता है, ठीक है। बट Node JS के अंदर तो हमारे पास बटन्स होते नहीं है, ठीक है। अगर आपको कोई बोले ना कि Node JS के अंदर एक बटन क्लिक कैसे बनाओगे, तो आपके पास एक ही आंसर होना चाहिए, थ्रू एपीआई, बिना एपीआई के। Because जो बटन्स होते हैं ना वो हमारे एचटीएमएल और जावास्क्रिप्ट वाला ब्राउजर का पार्ट होते हैं, Node JS के अंदर नहीं हो सकते। तो आप बोलोगे अगर Node JS का कुछ बटन का कुछ बनाना है तो एपीआई के थ्रू कॉल हो सकता है, Node JS के अंदर बटन क्लिक नहीं बन सकता, जावास्क्रिप्ट एचटीएमएल के अंदर बन सकता है, ठीक है। तो फिर यहाँ पे Events कैसे बनाएंगे मैं आपको बताता हूं अभी के लिए। सबसे पहले मैं एक सिंपल एक बेसिक कोड लिखता हूं, अ, एपीआई कॉल करने का, ताकि मैं आपको अच्छे से समझा पाऊं। सो यहाँ पे मैं लिखता हूं const express equal to require करूंगा एक्सप्रेस को, ठीक है। अब मैं यहाँ लिखता हूं const event emitter और यहाँ पे मैं रिक्वायर करता हूँ इवेंट मॉड्यूल को। जैसे हमारे हमने लास्ट वाली वीडियो के अंदर ओएस मॉड्यूल पढ़ा था, एफएस मॉड्यूल पढ़ा था, एक्सप्रेस मॉड्यूल है, इस तरीके से Events भी एक इनबिल्ट मॉड्यूल होता है जिसको हमें एक्सटर्नली इंस्टॉल करने की जरूरत नहीं होती है। आपके पास यहाँ पे Question होना चाहिए, अगर नहीं है तो आप वीडियो को ध्यान से नहीं देख रहे। Question ये होना चाहिए कि यहाँ पे जो हमने एक्सप्रेस लिया है वो स्मॉल लिया है, बट जो हमने Event Emitter लिया है वो कैपिटल लिया है। इसका रीजन ये है, Event Emitter बेसिकली एक क्लास है, और जब हम एक क्लास यूज करते हैं तो उसका जो फर्स्ट वर्ड होता है ना उसको कैपिटल रखते हैं। इससे हमें समझ में आ जाता है कि ये एक बेसिकली क्लास है, ठीक है। तो अब मैं क्या करता हूँ, सबसे पहले एक्सप्रेस जेएस को यूज करके ऐप निकालता हूँ। ऐप इक्वल टू एक्सप्रेस, उसके बाद में मुझे दो सिंटैक्स और लिखने हैं। अच्छा, यहाँ पे मैंने ऐप लगाना तो भूल ही गया हूँ, ऐप, और यहाँ पे लगाता हूँ ऐप डॉट गेट, यहाँ पे लगाता हूँ एक मैंने होम राउट बना दिया, that is it for a moment, और इसको यहाँ पे मैंने गेट एपीआई को कॉल कर दिया इस तरीके से। यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, रिक्वेस्ट और response, response dot send API called, ये इसका रिस्पॉन्स चला जाएगा। <clears throat> और अब हम लोग क्या करते हैं, ऐप डॉट लिसनर लगा देते हैं एक पोर्ट के ऊपर। लेट से मैं 5000 पोर्ट के ऊपर लगा देता हूँ एक पोर्ट लिसनर। तो अब मैं इसको रन करता हूँ, टर्मिनल ओपन करूँगा और यहाँ पे नोड मोड। अब मैं इसको ना थोड़ी विंडो को छोटी कर देता हूँ, ये अपने आप यहाँ पे रन होता रहेगा। हम लोग यहाँ पे देखते हैं परफेक्टली एपीआई कॉल हो गई है। यहाँ पे मैंने पहले गेट राउट वगैरह सब कुछ सेट करके रखा हुआ था, सब कुछ ठीक चल रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब मैं चाहता क्या हूँ कि मुझे पता चले कि टोटल कितनी एपीआई की हिट गई अब तक मेरी वेबसाइट के ऊपर। टू थ्री, ये है लेट से सर्च की कुछ एपीआई है, यहाँ पे लिख देता हूँ सर्च एपीआई कॉल्ड, और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ अपडेट एपीआई कॉल्ड, ठीक है। तो मान लीजिए मेरे पास इतनी तीन एपीआईज हैं। अगर मैं अब यहाँ से, जैसे मैंने यहाँ पे आ, दो मैं और ओपन कर देता हूँ, यहाँ पे मैंने सर्च की भी एपीआई कॉल कर लेता हूँ मैं, ठीक है, सर्च एपीआई कॉल हो गई, और सेम इसी तरीके से अपडेट। मैं चाहता हूँ कि मैं मुझे काउंट करना है कि मेरी प्रोजेक्ट के अंदर कितनी एपीआई अभी के लिए चल रही है, ठीक है। इस ये मैं केस क्यों बता रहा हूँ आपको, क्योंकि इस केस के अंदर आप लोग इवेंट का परफेक्ट यूज कर पाओगे, आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे हम लोग बेसिकली यूज करते हैं अपडेट। तो हमारे पास अभी तीन एपीआई बन गई, अपडेट की, ये सर्च वाली और एक हमारी होम, ठीक है। हम लोग चाहते हैं कि जितनी भी एपीआई कॉल हो हमारे पास उसका काउंट जाए डेटाबेस के अंदर, परफेक्ट। सो अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे एक मैं इवेंट बनाता हूँ, वो जो कि एक ऐसा एक फंक्शन होगा जो कि मेरे जितने भी क्लिक हो रहे हैं ना उनको बेसिकली काउंट करता रहेगा, ठीक है। तो सबसे पहले मैं एक ऑब्जेक्ट बनाता हूं यहाँ पे इवेंट का, यहाँ पे लिखता हूँ इवेंट और यहाँ पे लिखता हूँ Event Emitter, और ये ऑब्जेक्ट बना रहे हैं तो हम लोग इसको यहाँ पे लिख लेंगे न्यू। परफेक्ट। सो अब मैं क्या करूंगा, यहाँ से एक फंक्शन कॉल करूंगा, जैसे कि मैं यहाँ पे लिखता हूँ इवेंट डॉट एमिट, यहां से मैं एक इवेंट को जनरेट करूंगा, ठीक है। इस इवेंट का रहेगा नाम रहेगा काउंट एपीआई, ठीक है। आप इस तरीके से कर सकते हो। आफ्टर that मैं क्या करता हूं, जैसे ये वाला काउंट एपीआई कॉल होगा ना, एक ये तो हमने इवेंट जनरेट कर दिया, यहां से क्या करेगा ये वाली लाइन इवेंट को जनरेट कर देगी। यहां से जैसे कि बटन क्लिक होता है ना उस तरीके से यहां से जनरेट हो गया। अब वो हैंडल कहां पे होगा, जो हम नॉर्मल एक फंक्शन बनाते हैं वो इस तरीके से बनेगा, इवेंट डॉट ऑन और इस इवेंट का नाम कि जैसे ही ये वाला इवेंट कॉल हो तो ये वाला कोड एग्जीक्यूट हो जाए। कौन से वाला मैं आपको बताता हूं, ये वाला, ठीक है। अब इसके अंदर जब हम ऑन लगाते हैं ना, ऑन के अंदर दो पैरामीटर होते हैं, ये इसका एक फंक्शन होता है हमारे Event Emitter का। ऑन, ऑन में जो फर्स्ट पैरामीटर जाएगा हमारे इवेंट का नाम, सेकंड के अंदर कॉल बैक फंक्शन, और इस कॉल बैक फंक्शन के अंदर मैं कुछ भी कंसोल करवा सकता हूँ। कंसोल डॉट लॉग कर देता हूँ मैं अभी के लिए, यहाँ पे करवा देता हूँ हेलो, यहाँ पे लिख देता हूँ इवेंट कॉल्ड, ठीक है। सो अब जैसे मैं इसको कॉल करूंगा तो यहाँ पे आप देखोगे कि यहाँ पे आता हूँ मैं, मैंने इसको कॉल करा और यहाँ पे देखो इवेंट कॉल्ड नाम से एक कंसोल बन गया, ठीक है। सो ये क्या हुआ, हमने यहाँ से एमिट कर दिया एक इवेंट को और यहाँ पे उस इवेंट को कैप्चर कर लिया कि जैसे ही हमारा काउंट एपीआई कॉल होगा तो ये वाला कोड एग्जीक्यूट हो जाए। यहाँ पे हम कुछ भी कोड लिख सकते हैं, ठीक है। तो एक अब मैं एक एग्जांपल और भी थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स करता हूँ इसको, आ, अच्छे से समझाता हूँ आपको। कौन, यहाँ पे मैं लेता हूँ लेट काउंट इज जीरो और इसके अंदर मैं क्या करता हूँ काउंट प्लस प्लस, इसको मैं हर बार इंक्रीज कर देता हूँ और यहाँ पे करता हूँ मैं काउंट। आप देखना जितनी भी एपीआई कॉल होंगी ना हर बार ये न्यू जनरेट होगा। मैं यहाँ पे आता हूँ, यहाँ पे वन गया, टू थ्री फोर फाइव, मैंने बहुत बार क्लिक करा और इतनी बार हमारे पास यहाँ पे काउंट आ गया। अब इस काउंट को मैं ऑब्वियसली डेटाबेस के अंदर सेव भी करवा सकता हूँ, राइट। अब मैं क्या कर सकता हूँ, जो मैंने इवेंट यहां से सबमिट करा है अब मैं इसको यहां से भी सबमिट कर सकता हूँ, सेकंड वाली से भी एपीआई से भी और थर्ड वाली से एपीआई भी। और अब जैसे मैं इसको सेव करूंगा एक बार ये रीसेट हो जाएगा, ठीक है। अब ये फिर से जीरो से चलना स्टार्ट होगा। एपीआई देख सकते हो आप, एक गया, दो, तीन। अब मैं यहां पे आता हूं, और यहाँ पे देख सकते हो चार गया, यहाँ पे पाँच छः सात आठ काफी सारे कर दिए मैंने, यहाँ पे भी क्लिक कर दिया। तो जितने भी हमारी जितनी बार भी एपीआई कॉल हुई हमारे काउंट यहाँ पे हमारे पास आता जा रहा है, ठीक है। अब आप इसको डेटाबेस के अंदर सेव करवा लो, जो अभी आपको ठीक लगे उस तरीके से आप इसको सेव करवा सकते हो। तो इस तरीके से आप Events का यूज कर सकते हो, आप अपने खुद के इवेंट भी बना सकते हो। जावास्क्रिप्ट हमारे पास बटन क्लिक के ऊपर इवेंट होते हैं, बट हमें यहाँ पे इवेंट इस तरीके से कॉल करने पड़ते हैं और इस तरीके से उनको हैंडल करना पड़ता है, ठीक है। और भी कुछ चीजें होती हैं इवेंट के अंदर, अगर मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ ना, इवेंट डॉट लगाना शुरू करूंगा ना, ऑन वंस ये एक बार कॉल होगा, प्रीपेंड लिसनर, ये काफी सारी चीजें होती हैं, बट जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज होती है वो ऑन और एमिट ही होती है, ठीक है। I hope कि आपको अच्छे से इवेंट के बारे में समझ में आ गया होगा। कुछ कंफ्यूजन है तो मेरे से पूछ लेना, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। Thank you so much.